हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएँगे चकली एकदम खस्ता, क्रिस्पी और टेस्टी। बच्चे बहुत ही पसंद करते हैं, बच्चों के साथ बड़े भी बहुत पसंद करते हैं। बच्चे तो बच्चे, बड़े भी बहुत पसंद करते हैं इसे खाना। तो हम बनाना स्टार्ट करते हैं। इसके लिए मैंने चार कटोरी चावल लिए हैं। इन चावल को हम थोड़ी देर सेक लेंगे। हल्का सा ही सेकना है, ज़्यादा नहीं सेकना है। अब हमने चार कटोरी चावल लिए, एक कटोरी मूंग दाल, एक कटोरी मूंग दाल लिए, इसको भी सेक लेंगे, हल्का सा ही सेकना है। इसके बाद हम दो कटोरी चना दाल लेंगे। चना दाल ये हमने दो कटोरी लिए, इसको भी हल्के से सेक लेंगे। और आधी कटोरी हमने उड़द दाल ली है, तो वो हमारी वीडियो स्किप हो गई, उसको भी हल्के से सेक लेना है। ये चारों चीज़ें हमने मिक्स कर दी है। चार कटोरी चावल, दो कटोरी चना दाल, एक कटोरी मूंग दाल और आधी कटोरी उड़द दाल, सबको हल्के से सेक के इनका अच्छे से जार में हम अच्छे से पीस लेंगे। इसके बाद हमने इसमें सौंफ डाल दी है। तिल तिल अच्छे से डालना है, इससे टेस्ट अच्छा आएगा। तिल और सौंफ भी अच्छी डालनी है। नमक स्वाद अनुसार, लाल मिर्च पाउडर। इसके बाद हींग डालेंगे। हींग ज़रूर डालिएगा, हींग से टेस्ट बहुत अच्छा आता है। अब इन सबको अच्छे से मिक्स करके तेल का मोहन डालेंगे। तेल का मोहन इसमें हमें अच्छे से डालना है, इससे जो हमारी चकली है वो अच्छी खस्ता बनेगी। अब इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तेल डालने के बाद अच्छे से मिक्स करना है। लगभग हमारे आटे की अच्छे से मुट्ठी बननी चाहिए। अब हम इसे आटा लगा के तैयार करेंगे। इसका आटा ज़्यादा सख्त नहीं लगाना है, इसका आटा एकदम नरम लगाना है। अब थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के हम अच्छे से आटा लगा लेंगे। इस तरह सारा आटा हम तैयार करेंगे। जो चकली का आटा हो आता है वो ज़्यादा सख्त नहीं लगाना है, हल्का नरम ही लगाना है। इससे हमारी चकली अच्छी बनेगी और टूटेगी नहीं। तो यह हमारा आटा लग के तैयार हो गया। अब हम चकली बनाना स्टार्ट करते हैं। इसके लिए हमने एक ये जार ले लिया है, इसमें हम चकली बनाएंगे। तो आप देख सकते हो कितने अच्छे से हमारी चकली बन के तैयार हो रही है। आप ऐसे भी बना सकते हो या इसे डाल के इसे हाथों की सहायता से भी घुमा के चकली बनाकर तैयार कर सकते हो। हमारी सारी चकली बनकर तैयार है। अब हम इन्हें फ्राई कर लेते हैं।
इस तरह सारी चकली बना ली हमने। तो आप देख सकते हो कितने अच्छे से बन के तैयार है। अब इन्हें हम फ्राई करेंगे। तो जो गैस की फ्लेम है उसे मीडियम ही रखनी है, ज़्यादा हाई नहीं करनी है, नहीं तो हमारी चकली खस्ता नहीं बनेगी। तो आप देख सकते हो कितनी अच्छी बन के तैयार हुई है हमारी चकली। मैं और आपको पास से भी दिखाती हूँ। तो इसे ज़्यादा भी नहीं तलना है, नहीं तो ये कड़क लगेगी। तो आप देख सकते हो मैंने हाथ से भी तोड़ के दिखाई कितनी अच्छे से परफेक्ट तरीके से बन के तैयार है। तो एक बार आप भी बना के ज़रूर ट्राई कीजिएगा। चकली बहुत ही टेस्टी और स्वादिष्ट लगती है और बच्चे बहुत पसंद करते हैं इसे खाना, तो आप भी बना के ज़रूर ट्राई कीजिएगा। आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो हमारी वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you for watching और बना के ज़रूर ट्राई कीजिएगा।